गरीब_मां_बेटी_के_जादुई_राजमा_चावल। आप फिक्र क्यों करते हो, जो होगा देखा जाएगा। आप तो अपना काम मन लगाकर कर ही रहे हो ना।
हाँ Rakhi, तुम सही कहती हो, मुझे तो बस मन लगाकर अपना काम करते रहना है। वैसे आ, मुझे लगता है कि अब इस काम को भी करने से कोई फायदा नहीं हो रहा है। घर तो मैं मुश्किल से महीने पर पांच सौ रुपए भेज पाता हूँ। सारे पैसे यहीं मेरे खाने पीने और किराए भाड़े में ही खत्म हो जाते हैं। वैसे Rakhi, तुम्हें महीने भर के लिए पांच सौ रुपए में खर्च चलाने में दिक्कत होती होगी ना?
जी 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 थोड़ी सी होती है। अच्छा ठीक है, अब आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, जैसे भी हो रहा है हमारे घर का खर्चा तो चल ही रहा है, तो बस इसी में भगवान का शुक्र है। Rakhi ने ऐसे बोलकर बात को खत्म कर दिया। अपने पति से फोन पर बात करके वो रसोई की तरफ को आने लगी कि तभी, अरे वाह, आज क्या बनाया है मेरी दिया ने, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। माँ, मैंने ये राजमा चावल बनाए हैं, घर में मुझे कोई और राशन तो दिखाई नहीं दिया तो मैंने इन्हें ही बना दिया। हम्म, सारा राशन खत्म हो गया है, बस ये जरा सा राजमा ही पड़ा हुआ था। मेरे तो समझ नहीं आ रहा था कि इस राजमे का क्या करूं, लेकिन तेरा दिमाग तो बहुत ज्यादा तेज है। हाँ बीना माँ, अच्छा ठीक है माँ, मैं कॉलेज जा रही हूँ। दिया ने राजमा चावल में से थोड़े से चावल अपने टिफिन में डाल दिए और वो उन्हें कॉलेज ले गई। कॉलेज में इंटरवल के वक्त, अरे यार आज तो बड़ी भूख लगी थी, आ जाओ भाई जल्दी से लंच कर लो। चल भुक्कड़, तुझे तो हमेशा भूख ही लगी रहती है। वैसे आज क्या है तुम्हारे टिफिन में? हम्म, पहले मैं बताऊंगी, मैं अपने टिफिन में लाई हूँ पास्ता। यम, पास्ता, तो इसका मतलब तेरा टिफिन तो मैं ही खाली करूंगी। ओए सोचना भी मत। वैसे तू क्या लाई है? मैं लाई हूँ नूडल्स, और तू दिया? मेरे टिफिन में कुछ खास नहीं है, मैं राजमा चावल लाई हूँ। अरे पागल, तो ऐसे उदास क्यों हो रही है? मुझे तो राजमा चावल भी बहुत पसंद है। चलो भाई अब खाते हैं। तीनों सहेलियों ने मिलकर खाना खाना शुरू कर दिया। दिया की दोनों सहेलियां बस एक दूसरे का ही लंच खा रही थीं। दिया के राजमा चावलों की तरफ तो उनका ध्यान भी नहीं था, लेकिन अचानक, अरे नहीं, हम तो बस एक दूसरे का ही लंच खा रहे थे। अरे दिया, तूने तो अपना टिफिन आगे ही नहीं किया, ला खिला तो सही, तो क्या लाई है? मुझे भी दो। दोनों ही सहेलियां दिया के टिफिन पर भी टूट पड़ी। जैसे ही उन्होंने उसके राजमा चावल खाए तो वो उसके स्वाद में ही खो गईं और मजाक करते हुए दिया से बोली, बाप रे बाप, ये दिया नहीं है, ये तो किसी बड़े होटल की शेफ है। हम्म, बहुत ही बढ़िया राजमा चावल बनाए तूने, तुझे तो राजमा चावल बेच लेने चाहिए। <laughs> दोनों सहेलियां ऐसे ही दिया से मजाक करने लगी, लेकिन उनके मजाक ने उसको एक आइडिया दे दिया था। दिया राजमा चावल बेचने के बारे में ही सोच रही थी और घर आकर उसने देखा।
माँ जी हिम्मत रखिए, बाहर को सांस निकालिए, आपको उल्टी आ जाएगी। माँ, क्या हुआ दादी को? दिया अच्छा है तू आ गई, देखना तेरी दादी माँ का जी मिचला रहा है, इन्हें संभालने में मेरी मदद कर। दोनों माँ बेटी ने मिलकर Kamala को संभाला। Kamala टीबी की मरीज थी और दवाई न होने की वजह से उसकी परेशानी बढ़ती जा रही थी। Kamala को खून की उल्टियां होती थी और वो सारा सारा दिन बस बिस्तर पर ही पड़ी रहती थी। क्या किया जाए दिया, तेरी दादी माँ दवाई ना मिलने की वजह से मौत के मुंह में पड़ी हैं। तेरे बाबा सारा सारा दिन मेहनत करते हैं, लेकिन उनकी आमदनी भी इतनी कम है कि हमारे घर के हालात हमेशा नाजुक ही रहते हैं। मैं तो अपने हालातों से मजबूर हो गई हूँ। ऐसी जिंदगी से तो अच्छा है कि मुझे मौत ही आ जाए। ऐसी बातें मत करो माँ, जब सारे रास्ते बंद नजर आए तब समझ जाओ कि भगवान जी स्वयं तुम्हारी मदद के लिए आएंगे। आप जानती हो आज मैं आपसे एक काम के बारे में बात करने वाली थी। माँ, मैं इतना अच्छा खाना बनाती हूँ और आज के राजमा चावल तो बहुत ज़्यादा ही अच्छे बने थे, तो मैंने सोचा क्यों ना हम माँ बेटी कहीं से थोड़े से पैसों का इंतजाम करके राजमा चावल बेचना शुरू करें। इस तरह हो सकता है हमारे दिन बदल जाएं। राजमा चावल? हम्म, Rakhi को भी अपनी बेटी दिया का आइडिया सही लग गया। फिर क्या था, अगली सुबह दिया ने गर्मा गर्म राजमा चावल बनाए और दोनों माँ बेटी उन्हें बेचने चौराहे पर आ गईं। भगवान जी, अब सब कुछ आपके ऊपर है। दोनों माँ बेटी ने सुबह से शाम तक ग्राहकों की राह देखी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। उनकी राजमा चावल के ठेले पर सुबह से शाम तक कोई नहीं आया। माँ, सुबह से शाम हो गई है, अभी तक हमारे एक प्लेट भी राजमा चावल नहीं बिके हैं। सही कहा बेटा, लेकिन हमें ऐसे हार नहीं माननी चाहिए। सही कहा। दोनों माँ बेटी रात तक वहीं खड़ी रहीं। रात में एक दो प्लेट उनके चावलों की बिक्री हो गई और उन्हें ही बेचकर वो घर लौट आई। अब से हर रोज दोनों माँ बेटी इसी तरह से चौराहे पर राजमा चावल का ठेला लगाती थी, लेकिन उनकी बिक्री नहीं होती थी। अरे देखो, वहां पर कुछ खाने को बिक रहा है।
हम्म, वो राजमा चावल हैं। अरे तुम वो खाओगी? ये बेकार का खाना छोड़ो, मैं तुम्हें कुछ अच्छा खिलाऊंगा।
लोगों को राजमा चावल बेकार की डिश लगती थी, जिसकी वजह से दोनों माँ बेटी की बिक्री होने को तैयार ही नहीं थी। ऐसे ही सिलसिला चलते हुए एक हफ्ता बीत चुका था। जिन लोगों से Rakhi ने पैसे उधार लिए थे उन्हें भी Rakhi के ऊपर तकादे हो रहे थे, जिसकी वजह से उनके घर के हालात और भी नाजुक हो गए थे। माँ, अगर आज भी हमारी बिक्री नहीं हुई तो कल से हम ये काम नहीं करेंगे। ठीक है बेटा। दोनों बेटी अब अपनी उम्मीद को हार चुकी थी। वो ग्राहकों का टूटे मन से इंतजार कर ही रही थी कि तभी उनके पास एक बाबा आया।
बेटी, दो दिनों से भूखा हूँ, कुछ खिला दो।
क्या? ठीक है बाबा, आप बैठिए, मैं आपको राजमा चावल देती हूँ। दिया ने बाबा को राजमा चावल दिए। हालांकि उस फकीर से उन माँ बेटी को कुछ फायदा नहीं होने वाला था, लेकिन उन्होंने उसकी बिना किसी लोभ लालच के मदद की। खाना खाने के बाद बाबा बोले,
शुक्रिया मेरी मदद करने के लिए। तुम दोनों माँ बेटी बहुत साफ दिल हो। तुम्हारी ये अच्छाई देखकर मुझे बहुत खुशी हुई और इसीलिए मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ।
वो बाबा कोई साधारण बाबा नहीं थे। उन बाबा ने दिया के राजमा चावल की तरफ को उंगली की।
इन चावलों को जो भी खाएगा उसकी सारी पीड़ा दूर होगी। और हाँ, एक और चीज,
ऐसे बोलकर बाबा जी ने दिया के हाथों में एक jadui मसाले का पैकेट दिया।
इस मसाले को तुम जिस भी चीज में डाल दोगी उसका स्वाद दो गुना हो जाएगा और साथ ही वो बेहद खुशबूदार हो जाएगी। इतनी खुशबूदार कि लोग दूर से ही उसकी तरफ को खींचने लगेंगे।
ऐसे बोलकर बाबा जी गायब हो गए। जादू पाकर दोनों माँ बेटी खुश थीं। उन्होंने उस jadui मसाले को अपने राजमा चावल में डाला। माँ, आप देखेंगे कि लोग आएंगे या नहीं। मसाला डालते ही राजमा चावलों में से खुशबू उड़ने लगी और वहां पर लोग भी आने लगे। हम्म, क्या खुशबू है, ये जो कुछ भी है मुझे एक प्लेट दो। जी जी अभी देती हूँ। जिस ठेले के पास लोग एक हफ्ते से भटक भी नहीं रहे थे, अचानक ही उसके पास लोगों की भीड़ लग गई। स्वाद के साथ साथ राजमा चावल जो कोई भी खा रहा था उसे अपनी तबीयत में भी फर्क नजर आ रहा था और लोग बहुत खुश थे। घर जाकर उन्होंने वो चावल Kamala को भी खिलाए। उन्हें खाते ही Kamala की भी बीमारी ठीक हो गई और वो खुशी से बोली, अरे वाह, मेरी बहू बेटी के हाथों में तो जादू है। Kamala के सही हो जाने से दोनों माँ बेटी बहुत खुश हुई। फिर क्या था, अब से दोनों माँ बेटी रोजाना ही चौराहे पर राजमा चावल बेचती थी। उनके jadui चावल सभी को बहुत पसंद थे, जिसकी वजह से उनके ग्राहक अब लगभग बंध चुके थे। साथ ही अब उनकी कमाई भी अच्छी होने लगी थी। अब Kishore भी अपनी बेटी और बीवी की ही मदद करवाता था और अब सब कुछ ठीक हो चुका था।